महापुरुषों, प्यार से कहिए धन Nirnkar जी। प्रभु से रिश्ता ही मानसिक स्थिरता का मूल आधार है। जो स्थिर है वही स्थिरता दे सकता है। जो चलायमान है उससे स्थिरता की आशा व्यर्थ है। मानवता के आरंभ से ही सभ्यता की प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष प्रगति मूलतः दो बातों पर केंद्रित रही है। जीव विज्ञान और जीवन दर्शन। यह जीव विज्ञान में हुई प्रगति का ही परिणाम है कि जो लोग बीमारियों पर विजय प्राप्त कर लंबा और निरोगी जीवन जी रहे हैं। लाखों लोग कृत्रिम अंगों के सहारे सफलतापूर्वक जीवन की यात्रा तय कर रहे हैं। विज्ञान ने मानव को इतना सक्षम बना दिया है कि मानव आज आकाश में पक्षी की तरह उड़ सकता है और समुद्र में मछली की तरह तैर सकता है। अगला इससे अधिक महत्वपूर्ण पक्ष मानव के जीवन दर्शन का है, जिसकी बदौलत मानव धरती पर सुंदर दैवी गुणों से युक्त होकर श्रेष्ठ मानव के रूप में स्थिर जीवन जी सकता है। महान आधुनिक मनोवैज्ञानिक सर्जंग ने अपनी पुस्तक आत्मा की खोज में आधुनिक मानव में लिखा है कि मेरे तमाम मरीजों में एक भी ऐसा नहीं था कि जिसकी समस्याओं का समाधान धार्मिक दृष्टिकोण अपनाए बिना हुआ हो। लंदन के एक और प्रख्यात मनोवैज्ञानिक डॉक्टर हेडफील्ड ने भी अपना अनुभव साझा करते हुए इसी तथ्य को स्वीकार किया है। बाइबल में भी स्पष्ट किया गया है कि एक इंसान अगर सारा संसार पाकर भी अपनी आत्मा का कल्याण ना कर सका तो कोई भी लाभ प्राप्त नहीं कर सकता। इंसान के लिए यही वह समय होता है जब वह परमात्मा की खोज हेतु अग्रसर होता है, जिसे अब तक वह भौतिकता की चमक दमक में नकारता आ रहा था। हिप्पो के दार्शनिक संत ऑगस्टिन कहते हैं, हमारी आत्माएँ तब तक अशांत रहेंगी जब तक कि वे परमात्मा में विश्रांति ना प्राप्त करें। सात संगत जी, प्यार से कहिए धन Nirnkar जी।